पिताजी, भाई अकेले खड़े हैं वहाँ, उनको भी बुला लो ना।
नहीं, अभी रहने दो बेटी।
एटलीस्ट मुझे उनके साथ जाके बात करने की इजाजत दो।
आ,
नहीं बेटा, बेकार में रामायण की कहानी को दोहराओ मत।
भाई को ऐसा देखने पर मुझे बहुत तकलीफ हो रही है।
ये इधर क्यों आई?
सुनिए मालिक, आप लोग आइए।
आते हैं।
बेटा विराज, तुम भी आओ।
हेलो, यहाँ किस लिए आई हो?
राजा को मिलने के लिए।
नहीं मिल सकती।
क्यों नहीं?
उसकी माँ इधर आई है।
माँ आई है?
हाँ, उधर बी एम डब्ल्यू कार से बाहर आ रही है ना, वही है अंजना देवी जी, अपने राज की माँ। राज ग्रुप ऑफ कंपनीज है ना, उसकी ओनर। आज किसके लिए आई है पता है? पंद्रह करोड़ की प्रॉपर्टी को मंदिर के नाम दान में देने के लिए। रजिस्ट्रेशन करने के लिए घर के सारे लोग आए हैं और हमारा राजा भी आया हुआ है। उस दिन कुछ स्टेटस स्टेटस बक रही थी ना, ये है हमारे राजा का स्टेटस, समझी क्या? चल।
मिस्टर विराज,
पंद्रह करोड़ की प्रॉपर्टी मेरे हाथ से निकल जाए, ऐसा माहौल खड़ा कर दिया उस पंडित ने। कहाँ है वो बुड्ढा?
ए भैरव, मंदिर के अंदर चप्पल पहनकर क्यों आ रहे हो?
गांव छोड़कर जाने वाले बंजारे लोग को बुला के सबको अपने सर पर चढ़ा रहा है तू। यहाँ किसी को भी लेकर आ जाओ, लेकिन यहाँ का राजा मैं ही हूँ।
क्या जालिम आदमी है ये, इसके अन्याय को रोकने वाला क्या कोई नहीं है यहाँ पे?
दस हजार है, रख ले।
हाय राजा।
हाँ हाय। ये बैलेंस है, तू रख ले। ठीक है, बाद में मिलते हैं।
कैसे हो?
<laughs> मैं अच्छा हूँ।
राजा, मेरी जिंदगी बर्बाद होने से बचाकर प्यार क्या होता है इसका मतलब तुमने बताया।
<laughs>
मुझे तुमसे एक बात करनी थी।
हाँ बोलो।
गीता है ना, तुमसे बहुत प्यार करती है राजा।
ऐसा क्या?
यही सब बताने के लिए वो आज रजिस्टर ऑफिस गई थी। तुम कौन हो, तुम्हारा स्टेटस क्या है, ये उसे मालूम पड़ा। उसे गिल्टी फील हुआ और इसी वजह से वो वहाँ से वापस चली गई। उसने मुझसे कसम ली है कि ये बात मैं किसी को ना बताऊं, फिर भी मैंने तुम्हें ये बता दिया। वो तुम्हें बहुत पसंद करती है राजा।
गीता गीता गीता, इसे प्रपोज करने के लिए तीन साल लग गए, इसलिए मैंने हिम्मत जुटाकर खुद प्रपोज कर दिया। हमारा लव मैरिज हुआ है। बाय।
हेलो, हेलो।
लेट मत करना।
गीता दीदी, गीता दीदी।
कौन दीदी?
एक सलाह देता हूँ, सुनो।
बोलो।
मेरे ऑटो के पीछे क्या लिखा है जरा देख लो।
What? मुश्किल से कमाया हुआ पैसा और चाहने वाले लड़के को कभी भी हाथ से निकलने मत देना।
आसमान के तारे खुद जमीन पर उतर कर आए हैं, ऐसे ही लग रहा है। ये ले लो बेटी।
क्या है माँ जी ये?
तुम खुद खोल कर देख लो।
किसने दिया माँ जी आपको ये?
एक खूबसूरत लड़का राजकुमार ने दिया बेटी। वहाँ उससे देखो।
मेरे पास बहुत जमीन जायदाद है, पर उससे भी कीमती मेरे लिए सिर्फ एक औरत है, मेरी माँ। और उस माँ की कसम खा के कहता हूँ कि मैं जब तक जिंदा रहूंगा मेरा दिल सिर्फ तुमसे प्यार करेगा।
ये Raja।
I'm Narayan, software.
I am Raja, hardware.
I like hardware.
I like software.
बहुत बढ़िया। I like him. <laughs> Very
sorry.
Mister hardware.
Uncle.
Soft soft लग रहा है हार्डवेयर, पैर हटा लो।
ए रोक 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 रोक, गाड़ी रोक, गाड़ी रोक, पीछे ले। उस दिन जब थिएटर में इंक्वायरी किया था उसने बोला था कि व्हाइट जीप में आया था ना?
हाँ भाई।
ये मनो, वो अंदर ब्लू कलर का चेक शर्ट पहना है ना, वही है।
ठीक है भाई।
अरे क्या बात है, बढ़िया।
हाँ, चल इधर से हट।
हाँ?
तेरा एरिया कौन सा है, नाम क्या है? क्या कभी भी इस बार में आ जाता है? बार वाला तेरे को कुछ बोलता नहीं?
एरिया जानकर तू मेरा क्या उखाड़ लेगा रे तेरी तो। हाँ। ए, और कौन इसके साथ?
हेलो पुलिस स्टेशन, यहाँ बार में कुछ गुंडे लफड़ा कर रहे हैं।
भाई अपना लड़का इंक्वायरी के लिए गया था, उसको कुत्ते की तरह धो डाला भाई।
छोड़ना मत उसे।
भाई बार वाले ने पुलिस को फोन कर दिया है, अगर हम लोग रुके तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी।
उल्लू के पट्टे, चल फोन रख।
सुनिए, दस सालों के बाद आप गांव जा रहे हैं, राजा को भी साथ में लेकर जाइए ना।
हम्म, उसकी माँ राजी नहीं होगी।
इस घर का वारिस है वो, कुलदेवता की पूजा में वो नहीं रहेगा तो कैसे चलेगा?
ठीक है, कोई अच्छा समय देख के मैं उनसे बात करने की कोशिश करता हूँ।
नमस्ते मालकिन।
शोभा, बच्ची के लिए थोड़ा दूध लेकर आओगी क्या? ठीक है। आओ लावण्या, कैसी हो? बुआ, मैं अपने बच्चे की कसम खाकर कहती हूँ, राजा ने मेरे साथ गलत कुछ नहीं किया। मेरी वजह से राजा को घर छोड़ के जाना पड़ा। उस दिन की गलती की वजह से राजा अब तक वो सजा भुगत रहा है। ये सब मेरी वजह से हुआ, मुझे माफ कर दो बुआ।
ए, कल रात को जिन लोगों ने लफड़ा किया था वो कौन है? मुझे पक्का पता है कि यहाँ का रेगुलर कस्टमर है। वो कौन है, कहाँ रहता है, करेक्ट इन्फॉर्मेशन दे।
बाजार के लड़के लोग सर।
बाजार के लड़के लोग? हम्म।
हाँ हाँ।
बोलो सूरी।
भाई पता लग गया है, वो बाजार का ही छोकरा है।
छोड़ना मत, छोड़ना मत, जान से मार दो।
ठीक है भाई।
हाँ।
चलो रे।
नमस्कार।
नमस्ते। ये किस लिए भाई साहब?
आइए आइए, ये सब आपके स्वागत के लिए।
सुनिए सत्यराज भाई, अब आप ही को इस मंदिर का धर्मरक्षक बनकर रहना है, ऐसा हम सब ने मिलकर निर्णय लिया है।
सभी को मेरा नमस्कार।
इस रजिस्टर में साइन कर देंगे तो हमारे मंदिर के सारे रीति रिवाज पूरे हो जाएंगे।
<laughs> आप सभी को मेरा नमस्कार।
अधिकार हाथ में आया तो तुम जो चाहे बके जाओगे। क्या बे, हमें बेवकूफ समझ रखा है? हाँ, बेवकूफ समझा हमें? क्या है, हमें बेवकूफ समझ रखा है, पागल समझ रखा है? हाँ, बेवकूफ कहीं का।
अरे छोड़ो,
क्यों मार रहे हैं उनको? मत मारिए।
इज्जतदार आदमी है वो, ऐसे उसकी इज्जत नहीं उतारने का। चलो।
उस दिन मंदिर में सबके सामने उसने मुझे चप्पल से मारा और आज अपने गुंडे के जरिए सत्यराज के मुंह पे तमाचा मारकर उसकी बेइज्जती की। इस गांव में उसके अन्याय को रोकने वाला कोई भी मर्द नहीं है क्या?
कांटे को कांटे से ही निकालना चाहिए। इतने समय से वो अपनी गुंडागर्दी से हम सबको डरा रहा है। ऐसे किसी इंसान को बुलाना होगा जो उसको मुंह तोड़ जवाब दे, तब जाकर उसको अकल आएगी।
हम भी अगर उन गुंडों से लड़ेंगे तो उनमें और हम में क्या फर्क रहेगा? हमें पुलिस कंप्लेन करनी चाहिए।
ऐसे गुंडे लोगों के लिए पुलिस स्टेशन में जाकर कंप्लेंट लिखाने का कोई फायदा नहीं, जड़ से उखाड़ना चाहिए। राज्य का पालन करने वाला राजा वनवास गया ये जानने के बाद गली का कुत्ता भी पूंछ हिलाकर सीना तान कर घूम रहा है और ये लोमड़ी लोग भी राजवंशी होने का रोब जता रहे। आज अगर हमारा राजा रहता तो किसी को हमारे घर के चौखट में आने की हिम्मत नहीं होती।
अगर भाई यहाँ रहता तो चटनी के जैसे इन सबको पीस डालता, इनकी गुंडागर्दी निकल जाती।